अभिशेक को श्रद्धानजली देने आये उसके शेरा भाई पती के जाने से दृष्टी को लगा गहरा सद्मा जी हाँ कलर्स के पॉपुलर टीवी सीरियल स्पाई बहु के आने वाल एपिसोड में आप देखेंगे कि अभिशेक के जाने के बाद से नंदा हाउस की जिन्दगी पलट गई है अभिशेक की पतनी को गहरा सद्मा लग जाता है और उसके बच्चे की जान खत्रे में होती है लेकिन अब वो खत्रे से बाहर है वहीं सेजल अपने फरीद भाई की आकरे निशानी की सलामती की खबर सुनकर भावुक हो जाती है वहीं ये खबर सुनकर योहान भी अपनी बहन के लिए खुश हो जाता है आगे हम देखेंगे की योहान और सेजल द्रिष्टी को वीलचेर पर घर लाते हैं लेकिन अचानक द्रिष्टी को दौरा पड़ता है और वो चिलाने लगती है दरसल द्रिष्टी की दिमागी हालत ठीक नहीं है उसे गहरा सदमा लग जाता है वहीं पुलिस को अब तक इस केस की कोई भी लीट नहीं मिली है ये देखकर योहान बौकला जाता है वहीं दूसरी तरफ स्पाई बहु ने शुरू कर दी है सरजी की तलाश क्या अपने प्लान में काम्याब हो पाएगी सेजल और कब तक योहान से छुपा पाएगी अपना ये बड़ा राज वैल इस पूरी अपडेट को लेकर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे कॉमेंट के जरी हमें जरूर बताएं साथी टेलिविजिन से चुड़ी सभी लेड़ेस अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले